स्वागत है आप सभी का मंच टीवी की इस खास पेशकश यानी कि Chunavi Sangram किसका कटेगा टिकट। हम पूरी कोशिश यह कर रहे हैं कि चुनाव से पहले सारी तस्वीरें आपके सामने क्लियर कर पाए, साफ कर पाए कि आखिरकार जिस तरीके से जो कि शहर भर में ये चर्चा चल रही है कि आखिरकार कौन किसकी टिकट पे लड़ेगा विधानसभा चुनाव के लिए और कौन जीत कर आएगा ताकि शहर का विकास हो सके। तो ऐसे में हमारे साथ बीजेपी के पूर्व आमदार कुमार आयलानी जी मौजूद है, तो इनसे जानने की कोशिश करते हैं क्योंकि काफ़ी चर्चा जो है शहर में ये चल रहा है कि आखिरकार भाजपा की टिकट किसे मिलेगी, क्योंकि सभी लोग जो है भाजपा की तरफ जा रहे हैं और कई ऐसी, अ, बातें और ऐसी चीज़ें सामने आ रही है कि सभी लोग का कहना है कि ये इस टिकट से लड़ेगा भाजपा से, वो उस टिकट से लड़ेगा भाजपा से। तो कुमार जी, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि, अ, इस चुनाव में ये दिक्कतें आपको क्यों हो रही है कि आपको जो है बीजेपी की टिकट मिलना मुश्किल हो रहा है, दूसरे लोग उसकी दावेदारी कर रहे हैं और साथ ही साथ आप जो है बीजेपी की टिकट से आमदार रह चुके हैं, लेकिन फिर भी ये पिक्चर क्यों नहीं अब तक क्लियर हो पा रही है, बातें क्यों नहीं क्लियर हो पा रही कि आप ही जो है या फिर आपके परिवार से मीना जी या फिर कोई और जो है लड़ पाए बीजेपी की टिकट से।
देखिए क्या रहता है, जब भी चुनाव आता है सभी लोग कोशिश करते हैं कि हमें टिकट मिले, लेकिन आज तीन बार चुनाव हो चुका है विधानसभा के, तीनों बार टिकट मुझे ही मिली है। भले मैंने एक बार चुनाव हारा, दूसरा टाइम आया वापस टिकट मुझे ही मिली, मैं चुनाव जीता। फिर उसके बाद में बाकी लोग कोशिश कर रहे थे कि टिकट हमें मिले। जब भी जब भी चुनाव आते हैं तो हर आदमी प्रयास करता है कि शायद मुझे टिकट मिल जाए। इस बार क्या है, नरेंद्र मोदी जी का जो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी का कार्य है, देवेंद्र फडणवीस जी हमारे चीफ मिनिस्टर, जो उनके कार्य है, या आज भारतीय जनता पार्टी नंबर वन की पार्टी है, तो उसको देखते हुए आदमी को ऐसा लगता है कि अगर मैं बीजेपी में जाऊंगा तो मैं जीतूंगा, नहीं तो दूसरे कोई पक्ष में जाऊंगा तो मैं हार जाऊंगा। आज सेंट्रल में भारतीय जनता पार्टी सरकार है, महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है जो अच्छे कार्य कर रही है, उल्हासनगर में भारतीय जनता पार्टी की। अभी विधायक यहाँ पे जो आपने देखा होगा पाँच साल में कोई कार्य नहीं किया है, तो उसके लिए उनके बेटे, उनकी परिवार वो कोशिश करते हैं। अभी जिसकी सीजन चलती है उसके पीछे भागते रहते हैं। आज हम तो भारतीय जनता पार्टी के जिला अध्यक्ष है, कभी मुझसे पूछा नहीं गया कि उनको टिकट देवे नहीं देवे या किसको देवे। जब तक अध्यक्ष से नहीं पूछते तब तक वो टिकट किसको देते भी नहीं है। वो दावे तो सभी लोग करते रहते हैं कि टिकट मुझे मिलनी चाहिए, टिकट मुझे मिलनी चाहिए, और मैं भी मैदान खोल के छोड़ दिया है, जिसको भी कोशिश करनी है करे, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है पार्टी के ऊपर, टिकट मुझे ही मिलेगी, चाहे कोई कितना भी जोर लगावे, कोई कोशिश करे, चाहे इधर उधर से फ़ोन करावे, कोई दिल्ली जाते हैं, कोई नागपुर जाते हैं, हर एक को कोशिश करने का हक है, अधिकार है। लेकिन मेरा कर, मुझे, मुझे खुद के पार्टी के ऊपर इतना भरोसा है, चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस जी के ऊपर, कि आज उनकी जो हमारी कमेटियां हैं भारतीय जनता पार्टी की, वो मेरा कार्य देख के मुझे ज़रूर टिकट देंगे, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है।
कुमार जी, जिस तरीके से आपने कहा कि चुनाव के लिए, विधानसभा टिकट के लिए इधर उधर से फ़ोन करा रही है, ये वाकई में ही कहीं ना कहीं बड़ी अटपटांग सी बात है, क्योंकि शहर के विकास के तर्क को अगर आप आज देखेंगे तो किसी भी तरीके का विकास कहीं पे भी शहर में नहीं, लेकिन टिकटों के लिए किस तरीके का प्रयास किया जा रहा है, तो ये जनता ही खुद जो है इससे अंदाज़ा लगाए कि लोगों को सिर्फ जो है राजनीति में भरोसा है, बाकी शहर के विकास को नहीं। अच्छा कुमार सर, ये भी जानना चाहेंगे जिस प्रकार से जो कि आपने कहा कि आप भाजपा की टिकट से जीत के भी आए हैं, उसके बाद फिर से आपने कोशिश की थी, तो ये चीज़ देखने को मिली थी कि जब मोदी लहर थी उस समय जब आप विधानसभा चुनाव में खड़े हुए थे तो आप यहाँ से जो थे हार चुके थे चुनाव, लेकिन इसमें दो है दो तरीके की बात लोगों के द्वारा की जा रही थी कि जनता ने जो है आपके विकास कार्यों को नहीं सराहा, और दूसरी बात ये थी कि अपने लोगों ने ही आपको जो है चुनाव के दौरान जो है कहीं ना कहीं गद्दारी की थी, कहीं ना कहीं चीट किया था, तो वो चुनाव हारे। तो इस पर आपका खुलासा क्या रहेगा, क्या जनता ने आपको नकारा या फिर अपने लोगों ने जो कहीं कुछ किया?
नहीं, देखिए, जो लास्ट टाइम चुनाव हुआ था 2014 का, उसमें भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना अलग से हो गई थी। एक तो मेन कारण वो था सेना सेना की युति नहीं हुई। तो तीसरा जो हमारे साई पक्ष थे, दूसरा साई पक्ष भी राष्ट्रवादी के साथ में खड़े रह गए। ये दो फैक्टर मेन चले। हमारे आदमी कोई गद्दारी नहीं करते हैं। देखिए, हाँ, कोशिश करने की उन लोगों ने प्रयास किया लेकिन न सफल हुए। लेकिन आज के माहौल में भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना, साई पार्टी सभी हम एक है, आरपीआई, चारों पक्ष एक है। अभी देखिए, आपने देखा होगा जो थाना डिस्ट्रिक्ट का, यहाँ हमारे वाशी का गणेश जायक के जैसा आदमी एनसीपी छोड़ के बीजेपी में आया। आज हर एक कांग्रेसी, हर एनसीपी वाले वो छोड़ के बीजेपी में क्यों आ रहे हैं? क्योंकि बीजेपी कार्य कर रही है। बीजेपी के प्राइम मिनिस्टर हमारे नरेंद्र मोदी जी, जो देश भर में या कश्मीर का जो मुद्दा उन्होंने 307 हटाया, या हमारे देवेंद्र फडणवीस साहब चीफ मिनिस्टर, जो उनकी कार्य है, जो उनकी योजना है, उसको सभी लोग सराहना करते हैं। आज पाँच साल में हमारे चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस साहब के पास एक भी दाग नहीं लगा, न कोई भ्रष्टाचार का दाग लगा। तो आपने देखा होगा साफ सुथरी पार्टी एक ही है, भारतीय जनता पार्टी। आज मैंने भी पाँच साल हारने के बाद मैं चुप करके नहीं बैठा, मैंने भी अपने प्रयास किए कि उल्हासनगर में सुख शांति हो, शहर का विकास हो। मेरे मिसेस को महापौर का पद दिया, जो इसके पहले मैंने उसी समय भी काफ़ी सारे कार्य किए। आपने देखा होगा नेहरू चौक से राधा स्वामी तक हमने डामरीकरण का मजबूत रोड बनाया, जहाँ पे पानी खड़ा रहता था, आज पानी नहीं खड़ा रहता है। शहर में डिवाइडर्स लगवाए, राधा स्वामी से लेके तीन नंबर ओटी तक सीमेंट का रोड बनवाया, तीन नंबर ओटी से लेके खत्री भवन तक, रामायण अपार्टमेंट तक वहाँ पे सीमेंट कांक्रीकरण का रोड, शहर में काजल पेट्रोल पंप का रोड, डिवाइडर्स, काफ़ी सारे विकास कार्य जो हमारे पीरियड में भी हुए, चाहे गार्डन्स के लिए फंड्स लाना, आज हमारा कोशिश यही है कि उल्हासनगर में सभी सीमेंट कांक्रीकरण के रोड होने चाहिए और उसके अलावा जो धोखादायक बिल्डिंग है उनको चार एफ एस I मिलनी चाहिए, रीडेवलपमेंट की परमिशन मिलनी चाहिए। उनको फ़ाइन जो अभी जो सरकार और जो लोग बोल रहे हैं हाँ फ़ाइन लगे फ़ाइन लगे, लेकिन वो फाइन फ़ाइन का रेट ज़्यादा है, वो फ़ाइन कम होना चाहिए। शहर में जो दुकानें के ऊपर जो आज नया डीपी प्लान है उसको जो दुकानदार को भी राहत मिलनी चाहिए। कल्याण अंबरनाथ रोड जो नहीं हो रहा है वो रोड, कल्याण अंबरनाथ रोड भले सौ फुट न करके अगर हम नब्बे फुट भी करते हैं तो डिस्प्यूट मिट जाता है। मेरा कहने का हम जिद पकड़ के बैठेंगे और देखिए आमदार ने आपने देखा होगा कभी कोशिश भी नहीं की कल्याण अंबरनाथ रोड के लिए, महापौर ने कभी कोशिश भी नहीं की। आज फिर भी मैं जब भी चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस साहब थे, मैंने 80 फुट का भी रोड सेंक्शन करा के लाया, लेकिन कुछ लोगों ने उसको ज़बरदस्ती 100 फुट का करके आज रोड को लटका दिया है। लेकिन मेरा पूरा प्रयास है आज उसको 100 फुट न 90 फुट दोनों दुकानदारों को खुश करके और इस शहर के लिए डिस्प्यूट न करके हाई कोर्ट से केस निकाल के उस रोड का पैसा भी सेंक्शन पड़ा है, उस रोड को बनाना चाहिए। जिनका दुकान उधर पूरा गया है उनको अल्टरनेटिव साइड दे के उनको दुकानें देनी चाहिए। इस शहर में जो धोखादायक बिल्डिंग है उनके लिए जो जो दर दर भटक रहे हैं बेचारे, जो रेंट नहीं भर सकते हैं, उनको अल्टरनेटिव साइड या उनको मकान दिला के गवर्नमेंट से सुखी करना चाहिए।
कुमार सर, जिस तरीके से आपने कहा कि जो है विकास की सारी बातें आपने कही, लेकिन अगर देखेंगे तो इस समय बीजेपी पूरी तरीके से देश में पूरी तरीके से छाई हुई है, सभी जो है मेजॉरिटी के साथ बैठे हुए हैं, तो फिर शहर में विकास क्यों नहीं हो पाता है? अगर आप कहेंगे कि अटकलियाँ कर दी जाती हैं, रुकावट कर दी जाती है, तो वन साइडेड पूरी तरीके से बीजेपी ये रूलिंग कर रही है। आप स्टेट में देखेंगे, आप तो पूरे देश में देखेंगे, तो फिर क्यों रुकावट हो जाती है शहर में? ये कहीं ना कहीं राजनीति का तो शिकार नहीं है शहर, क्योंकि इसमें तो जनता को कुछ लेना देना नहीं है। जिस तरीके से अभी चुनाव से पहले जो कि लोग कह रहे हैं कि चुनावी चूरन दिया जा रहा है कि आप अगर चुनाव में भाजपा को लेके आते या उम्मीदवार को जिताते हैं तो ये विकास कार्य किए जाएंगे, 21 कोटि के रोड बनाए जाएंगे, तो ये वाकई में होगा या फिर ये लोगों को इस तरीके से खाली बता रहा जा रहा है और फिर चुनाव में जो है झुंझोरा जाएगा?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, ये सरकार भारतीय जनता पार्टी की जो बोलती है वो करती है। हमारे चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस साहब जो बोलता है वो करता भी है और किया भी है। आज ही देखिए उन्होंने चार रोड के लिए पैसे दिए, आज धोबी घाट वाला रोड के लिए फंड्स पास किए। मेरा मैंने मांग थी साधु वासवानी से लेके लवकुश अपार्टमेंट चोपड़ा कोरोड तक सीमेंट कांक्रीकरण का रोड, डॉल्फिन क्लब का रोड, चार नंबर के तीन रोड। आज एम एम आर डी से हमें मारल गांव के लिए मैंने फंड्स मांगे थे, वहाँ पे सीमेंट कांक्रीकरण के लिए मुझे फंड्स दिए। उसके अलावा शहद का जो रोड है, शहद से लेके मारल गांव तक चीफ मिनिस्टर साहब ने फंड्स दिए एम एम आर डी में से। यहाँ की जो एन सी बी की आमदार है, आपने वो देखा होगा अभी हाल ही में विधानसभा जब भी सेशन चल रहा था, उसने खुद ही कहा कि पाँच साल में मेरा कोई भी काम नहीं हुआ है, मेरा कुछ तो काम कीजिए, मैं पाँच साल से चिल्ला रही हूँ, बोल रही हूँ। लेकिन वो चिल्लाने से, बोलने से नहीं होता है, दिमाग से काम होता है। सरकार से रिक्वेस्ट करके जो भी कार्य करने रहते हैं, आज हमने करवाए, हमने सिर्फ देवेंद्र फडणवीस साहब को और एक हमारे रविंद्र चौहान साहब को, राज्य मंत्री को हमने सिर्फ एक लिख के दिया कि रोड्स का ऐसा ऐसा रिक्वायरमेंट है। उन्होंने और भी रोड्स कहे हैं, उन्होंने मुझे प्रॉमिस की है चीफ मिनिस्टर साहब ने, मैं 500 करोड़ उल्हासनगर के सीमेंट कांक्रीकरण के लिए फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आपको मैं जल्द से जल्द दूंगा उल्हासनगर के लिए।
ये वाकई में होगा या फिर चुनाव जिस तरीके से आ रहा है तो लोगों को आकर्षित करने के लिए चूरन दिया जा रहा है?
एक बात सुनिए ना, हम ऐसा खोटा वायदा नहीं करते और न ही हमारा चीफ मिनिस्टर ऐसा खोटा वायदा करता है। जो भी बातें होती है, आपने देखा होगा उन्होंने गणपत गायकवाड़ साहब को, वो जो हमारे आमदार है, उनको साढ़े चार सौ कोटी दिया। आज कल्याण में नरेंद्र पवार साहब को दिया, कपिल पाटिल साहब को दिया, किशन कथोरे साहब जो आमदार है, आमदार है, उन्होंने आठ सौ हज़ार कोटी लाया। इस आमदार ने मुझे बताइए उल्हासनगर पाँच साल में एक कौन सा कार्य किया, या एक कौन से रोड के लिए फंड लाया, या एक पानी की सुविधा लाई, एक कचरे की सुविधा लाई, या शहर के हित के लिए क्या कार्य किया, या ये किया। सिर्फ उनका फोटो, सिर्फ ये किया वो किया, ये किया वो किया, बस मैं फोटो पकड़ के पेपर पकड़ना, इसको काम नहीं बोलते। काम रिजल्ट आना चाहिए। आज मेरे ऑफिस के बाहर गड्ढे हैं, बीजेपी की ऑफिस वहाँ पे है, बीजेपी की महापौर है, उसको वो नहीं दिखता है। आज पूरे शहर में खड्डे हैं, एक नंबर से लेके पाँच नंबर तक। इवन उसके घर के बिल्डिंग खेमानी आप जाएंगे रोड से लेके, उस रोड पे इतने खड्डे हैं जो वहाँ पे लोग मेरे पास कंप्लेन लेके आते हैं। पूरे शहर में खड्डे हैं। खड्डे पाटोल भरना तो एक मामूली सी बात है ना, वो नहीं भर पाया आदमी, गणपति ऐसा वैसा करके लेके जा रहे चालिया। आज एक बात सुनिए, महापौर है उनके घर, उनके घर खासदार आमदार है, उनके घर स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन है, आज उनको काम करना चाहिए। सिर्फ आता है इलेक्शन, मैं ये पार्टी में जाऊंगी, मैं वो पार्टी में जाऊंगी, कालानी को वोट दो, कालानी को वोट दो। अरे कालानी को वोट देवे तो क्यों देवे?
तो आप मानते आप मानते हैं कि इस, इस, इन सभी चीज़ों के पीछे, इन सभी राजनीति के पीछे और आपसी घरों के पीछे, विवादों के पीछे जो है जनता जो है शहर की भुगत रही है, ये आप मानते हैं?
वोट आदमी काम को देता है। सौ टका मैं मान रहा हूँ, सौ टका। इसमें आप बताइए, उनके जो कालानी परिवार में जितने भी उनके आप रोज व्हाट्सएप पे जो फोटो घूमते हैं, उनके साथ में कौन रहते हैं सिवाय क्रिमिनल के? कोई भी मेरे को एक भी बात बताइए, उनके साथ घूमने वाले कोई वाइट कॉलर के हैं? अब मैं भी, हमारे साथ में हमारे भी फोटो घूमते हैं व्हाट्सएप पे, पेपर पे, सोशल मीडिया पे। एक भी आदमी आपको सीधा नहीं मिलेगा, किसके ऊपर तीन सौ सात है, किसके ऊपर कौन सा केस है, किसके ऊपर कौन सा केस है, कोई वांटेड है, कोई तरी पार है, कोई क्या है।
कोई कैसे है। आज दिन ब दिन देखो उनके रोज टीओके के आदमी जो वाइट कलर वाले वो हमारे बीजेपी में आ रहे हैं। आज रोज आज बीजेपी पार्टी इतनी हो गई कि लाख एक लाख से ऊपर हमारे मेंबर हो गए हैं।
ये बात तो आपने सही कही कि जो है व्हाट्सअप में, सोशल मीडिया में सिर्फ जनता को यही दिख रहा है कि वहाँ पे जो है युवा प्रवेश कर रहे हैं, यहाँ पे युवा प्रवेश कर रहे हैं, लेकिन शहर में विकास जो है दोनों तरफे से नहीं हो रहा है, क्योंकि बीजेपी भी लंबे समय से सर रही है इसमें, क्योंकि देखिए दो राय की बात नहीं है। अगर आप कहेंगे कि वहाँ से भी है तो यहाँ से भी कुछ ना कुछ गलती, क्योंकि जब कुछ छोटा भी काम होता है गड्ढा भरने का तो आप देखते होंगे कितनी तस्वीरें वायरल हो जाती है, फिर उसमें बीजेपी के भी लोग रहते हैं, फिर उसमें एनसीपी के भी लोग रहते हैं, सभी तर्क के लोग रहते हैं उसमें।
एक बात सुनिए कुणाल जी, मेरे एक ही सिंपल बात है, आमदार किसका है, कौन से पार्टी का है? ज्योति।
शहर में तीन आमदार है,
देखिए इस शहर का, एक बात सुनिए, इस शहर का उल्हासनगर का आमदार किसको बोलेंगे आप?
बीजेपी के भी आमदार है।
देखिए मिसगाइड मत कीजिए। इस शहर की ज्योति का हमारे उल्हासनगर कॉन्स्टिट्यूंसी का आमदार है ज्योति कालानी, जो कि एनसीपी की से, बरोबर।
सर मिसगाइड कैसे होगा? शहर का पट्टा तो एक ही
आप उसका मेरे को एक काम बताइए, पांच साल में ये काम किया
सर, काम तो किसी ने भी नहीं किया।
किसी ने। आमदार वो है, पद जिसको रहता है वो काम करता है। मैं संगठन का आदमी हूँ, आज मेरे को जिला का अध्यक्ष हूँ, मेरे को भारतीय जनता पार्टी जिला अध्यक्ष है तो मैं संगठन चलाता हूँ। आज के डेट में आमदार मेयर किसका है? पंचम कालानी। मेरे को बताइए पंचम कालानी ने क्या काम किया? गड्ढे नहीं भर सकती तो रोड क्या बना सकेगी? मेरी मिसेज मेयर थी मीना आयलानी, उसने तो रोड बनाया ना, डिवाइडर लगाए। आप देखिए मेरे को एक बात बताइए, नेहरू चौक से लेके जो गोल मैदान का रोड डिवाइडर किसने लगवाया? नेहरू चौक से लेके राधा स्वामी हाल तक रोड बनाया।
ये ये कार्य हुए हैं, ये वाले कार्य।
देखिए काजल पेट्रोल पंप का रोड, चार नंबर वीनस के आगे उधर सीमेंट कांक्रीकरण का रोड, तीन नंबर ओटी से लेके अपना राधा स्वामी हाल तक सीमेंट कांक्रीकरण का रोड, खत्री भवन तक रोड, काफ़ी सारे हमने रोड बनाए, काफ़ी सारी योजनाएं बनाई, डिवाइडर्स लगाए। हम पॉजिटिव सोचते हैं, नेगेटिव नहीं। आज ये लोग गड्ढे नहीं भर सकते। हमने तो हमारे टाइम पे अगले साल बताइए, इसके पहले पिछले साल में एक भी खड्डे में मैंने ऐसा नहीं था कि डामरीकरण हम छोड़ देवे, सबका पाटोल भरवा दिया था, गणपति को देखते हुए, चालिया को देखते हुए। पहले ही मानसून के पहले हमें गड्ढे के पीछे विचार करते हैं हम लोग।
सर जिस तरीके से आपने कहा कि यदि आप चुन के आते हैं बीजेपी की तरफ से, बीजेपी का अगर आमदार आता है तो शहर में विकास होगा। हम भी यही चाहेंगे क्योंकि जनता काफ़ी त्रस्त है, रास्तों पे लोग जो है दुर्घटनाओं में मर रहे हैं, इमारतें गिर रही है, लोग बेघर हो रहे हैं, लेकिन इतने सालों में कोई भी ना ना तो नगर सेवक, ना तो आमदार, ना तो एमपी ने कोशिश की, सिर्फ आते आश्वासन दे के चले जाते हैं, लेकिन होता कुछ नहीं है। अच्छा, एक चीज़ और जानना चाहेंगे, जिस तरीके से पूरे देश भर में बीजेपी की लहर चली, पूरी दुनिया में चर्चा बीजेपी की हो रही है, वहीं पर बीजेपी नाम कहीं ना कहीं पार्टी का पीछे रह गया, मोदी जी का नाम आगे आ गया है। और लोगों का अब ये कहना, अभी आप थोड़े दिन पहले देखते रहेंगे जो कि सोशल मीडिया में काफ़ी चीज़ें चल रही है कि सिर्फ पाकिस्तान के मुद्दे को लेके, मंदिरों के मुद्दे को लेके, बेरोजगारी पे कभी सरकार बात नहीं करी जो कि बढ़ते जा रहे हैं आंकड़े, रोजाना जो है बड़ी बड़ी इंडस्ट्री सेटअप बंद हो रही है। तो इसमें आप बीजेपी के उल्हासनगर जिलाध्यक्ष आपकी क्या राय है कि आने वाले समय में बीजेपी कहीं ना कहीं इस चीज़ों का डिफेक्ट करेगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी पूरी प्रयास कर रही है कि इस शहर में सुख शांति से शहर चले, डेवलपमेंट हो, विकास हो। आपने देखा होगा कितने सारे रोड हमारे माननीय नितिन गडकरी साहब कितने किलोमीटर रोज के सीमेंट कंक्रीटीकरण के रोड बनवा रहे हैं, डामरीकरण के रोड बनवा रहे हैं। उन्होंने ट्रांसपोर्ट के अभी हाल ही में दस दिन पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी आए थे बॉम्बे में, जिन्होंने Mumbai to Kalyan metro rail का उद्घाटन किया। अभी कभी कांग्रेस के लिए हम सोच सकते हैं क्या? भारतीय जनता पार्टी के लिए आप सोच सकते हैं कि कल्याण तक मेट्रो आएगी, जो आज उल्हासनगर, और हम हमारी मांग की है उनसे कि ये मेट्रो उल्हासनगर तक आए, अंबरनाथ तक आए, आज तलोजा तक वो मेट्रो जाएगी। हमारे उल्हासनगर से लाखों करोड़ों लोग डेली आज ही उल्हासनगर से मुंबई जाते हैं। और आपने देखा होगा लोकल ट्रेन की कैसी हालत है। आज कितने लोग व्यापार करने को जाते हैं, कितने लोग जॉब करने, जब भी मेट्रो रेल चालू हो जाएगी ना, वो टाइम पे आएगा भारतीय जनता पार्टी ने काम किया। आज आपने देखा होगा ट्रांसपोर्ट की सुविधा, अभी वाटर ट्रांसपोर्ट शुरू हो रही है। वाटर ट्रांसपोर्ट जब भी नदियों के थ्रू आज आदमी एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे तभी आपको अच्छा लगेगा भारतीय जनता पार्टी। आज एक्सप्रेस हाईवे, बुलेट ट्रेन, जो विकास कार्य जो भारतीय जनता पार्टी के पनवेल में नया एयरपोर्ट आ रहा है, जो
Sir, बुलेट ट्रेन, एयरपोर्ट, मेट्रो, ये गरीब वर्ग के लिए, झोपड़पट्टी वालों के लिए नहीं।
देखिए आज एक बात सुनिए, जो गरीबों के लिए मकान बना रहे हैं, जो हर एक आदमी को ढाई ढाई लाख रुपया गवर्नमेंट फ्री दे रही है, गवर्नमेंट टॉयलेट दे रही है, गरीबों को गैस सिलेंडर दे रही है, गरीबों के लिए लाइट उनके घर तक पहुंचाना, उनको पानी की सुविधा देना, रास्ते देना, ये कौन से गवर्नमेंट ने किया है? भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट ने किया है, नरेंद्र मोदी जी ने किया, देवेंद्र फडणवीस साहब ने किया है। ये ऐसे कार्य अच्छे आज तक मेरे को बताइए कौन से हमारे कांग्रेस या एनसीपी ने कभी किया है? नहीं कभी सोचा है। उनके सिर्फ घोटाले के ऊपर घोटाले निकले, घोटाले के ऊपर घोटाले। भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी जी का एक घोटाला बताइए, चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस साहब का एक घोटाला बताइए, आज मेरा एक घोटाला बताइए। बीस साल हो गया मेरे को राजनीति में, सामने वाले का मैं सौ घोटाला बताऊं, लेकिन मुझे बताना नहीं है, सबको मालूम आता है। आज कितने क्रिमिनल लोग उनके साथ में है, हमारे साथ एक क्रिमिनल बताइए। अरे हम साफ सफाई शुद्धि रखना चाहते हैं, हम बिजनेसमैन हैं, शहर को व्यापार के थ्रू लेके जाना है। आज मैं मानता हूं मंदी है, उस मंदी को भी दूर करना है। मैं ये प्रॉमिस करता हूं कि ये मैसेज उल्हासनगर ना सिर्फ पूरे देश ना पूरे विदेश में भी मंदी है। आज सिर्फ हमें ऐसा लगता है कि उल्हासनगर में मंदी है या इस देश में मंदी है, पूरे इकानमी वर्ल्ड की, अमेरिका हो, चाहे चाइना हो, रशिया हो, हांगकांग हो, बैंकॉक हो, दुबई हो, हम सभी जगह से पूछते हैं पूरे वर्ल्ड में मंदी चल रही है। ये मंदी का दौर भी खलास होता है, कभी-कभी आता है, लेकिन वो दौर खलास हो जाता है। आज मेरे को सरकार के ऊपर पूरा भरोसा है, चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस साहब, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी इस मंदी को खलास करेंगे और साफ सुथरा व्यापार चलेगा, सब लोग खुश रहेंगे। आज जो उन्होंने गरीबों के लिए मकान का उन्होंने जो सोचा है, किसी ने गवर्नमेंट ने सोचा है, लाखों करोड़ों मकान बन रहे हैं जो कि गरीबों को मिलेगा।
सस्ते दाम में।
हम भी यही उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में जो कि सरकार काम करे बहुत अच्छा हो। आखिरी सवाल जाते जाते, शहर में ये देखने को मिल रहा है कि काफ़ी भावी आमदारों की जो है तस्वीरें दिखने को मिल रही है। शहर के विकास में किसी को भी दिलचस्पी नहीं है, लेकिन भावी आमदार बनना चाहते हैं वो। तो इन भावी आमदारों में ऐसा कोई उम्मीदवार है जो कि आपको टक्कर दे सकता है, जो आप सोचते हैं कि मुझे टक्कर दे सकता है?
देखिए, मुझे तो काम करने का शौक़ है। मेरा लक्ष्य है इस उल्हासनगर में सभी सीमेंट कांक्रीकरण के रोड होने चाहिए। जो धोखादायक बिल्डिंग है उनको फैसिलिटीज़ मिलने चाहिए, एफ एस I चार। उसके अलावा जो बेघर हो गए हैं या कल्याण अंबरनाथ रोड है, इस शहर में पानी की जो सुविधा है, पानी भरपूर होना चाहिए। खुद का एम I D C का हमें उल्हासनगर का प्लांट होना चाहिए कि हम खुद का पानी बनावे, जैसे हमें कम भाव में पानी पड़े, लाइट की सुविधा बरोबर से होनी चाहिए। इस वक्त हमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा है हमारी सरकार है। जब भी मैं जब भी मैं आमदार बना था उन टाइम में मैं भारतीय जनता पार्टी का था और सरकार थी कांग्रेस और एनसीपी की, फिर भी मैंने विकास कार्य किया। आप पूरे, मैं दावे के साथ बोलता हूँ, पूरे महाराष्ट्र में सोलह रास्ते मैंने उल्हासनगर में लाई। जन मुस्लिम लोग के लिए जनाजा उठाने की गाड़ी मैंने लाई। आज शमशान भूमि में हाल मेरे टाइम पे बना। आज देखा होगा फर्नीचर बाजार में जो डिस्पेंसरी है, हॉस्पिटल बनी, वो मैंने बनवाई। साधु बेला पे हॉस्पिटल आमदार निधि से मैंने बनाई, भले बोर्ड कोई भी लगाता है, वो काम मैंने किया। सेंट्रल हॉस्पिटल में जो छोटे बच्चों के लिए, बर्न बेबी के लिए जो बॉक्स रखते हैं, वो मैंने शुरुआत की। थैलासीमिया यूनिट कुमार आयलानी ने बनाया। न जाने कितने रोड बनाए, कितने पानी की सुविधा की, कितने काम किए। पाँच साल मैंने छब्बीस हज़ार तो आरटीओ में मैंने बच्चे लोग के लिए, जो युवा लोग हैं उनको छब्बीस हज़ार मैंने लेसन लिए। हर बुधवार को मैं Rotary Club of Mid Town, वहाँ पे मैं आरटीओ बुला के कैंप लगवाता था। छब्बीस हज़ार लेसन दिए। कितने लोगों को राशन कार्ड बनवा के दिए, कितने लोग के स्कूल के एडमिशन लेना सरकार से, किसी लोग का हार्ट का ऑपरेशन है या किसको भी जो भी सुविधा आप हॉस्पिटल की रहती थी, हमने बहुत सारे काम किए। मैंने पाँच साल मेरा ऑफिस वही चालू था जहाँ पे मैं आज बैठता हूँ और मेरा एक एक लेटर करस्पॉन्डिंग पड़ा है और एक एक चीज़ मैंने अपने दिल से काम करता हूँ।
हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आने वाले चुनाव में जो है जिस तरीके से आपने विकास की बातें की, वो आप जीत के अगर आते हैं तो वो विकास हो, हम यही उम्मीद करेंगे, शहर की जनता भी यही उम्मीद करेगी। तो ये थे हमारे साथ कुमार आयलानी जी, जिनका कहना यह है कि ये अपने काम पे विश्वास करते हैं। जब ये आमदार थे उस समय बीजेपी की सत्ता नहीं थी, सरकार नहीं थी, लेकिन फिर भी इन्होंने कहा कि बहुत से कार्य किए और वाकई में शहर में जिस तरीके से उन्होंने जो बातें की वो थोड़े बहुत काम हुए हैं। लेकिन परिस्थिति बात करते हैं आज की और जो हालात बने हुए हैं, जिस तरीके से शहर में रास्तों की ख़राब हालतें हैं, उस तरीके से इमारतों की दिक्कतें हैं, डंपिंग ग्राउंड की दिक्कतें हैं, शहर में पूरी तरीके से जो है हालात बद से बदतर हैं। अब देखना यह है कि इस चुनाव में जिस तरीके से जो वादे किए जा रहे हैं, जो कि आश्वासन दिए जा रहे हैं कि आने वाले समय में अगर हम जीत के आते हैं तो आपके लिए ये करेंगे, तो जनता किस तरीके से विश्वास करती है और आने वाले चुनाव में कौन जीतता है और शहर का विकास किस प्रकार से होता है।